नमस्ते सभी को। आप सभी ने वाच्य का टॉपिक अच्छे से पढ़ लिया होगा और समझ भी लिया होगा। अब उसी का आकलन करने के लिए उसी टॉपिक का टेस्ट लिया जा रहा है और अब इस टेस्ट के माध्यम से सभी अपने आप को आंक सकते हैं, अपने आप का आकलन कर सकते हैं कि कितना कुछ समझ में आया है और कितना और समझने की आपको ज़रूरत है। वैसे मुझे लगता नहीं है कि आपको समझ में नहीं आया होगा, बहुत ही इजी टॉपिक है और देखते हैं कितना कुछ समझ में आया है इन प्रश्नों के माध्यम से। तो चलते हैं आज के पहले प्रश्न पर। ये रहा हमारा पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से भाववाच्य का उदाहरण कौन सा है? आपको भाववाच्य का एग्जाम्पल इनमें से बताना है। वाच्य सभी को पता है तीन प्रकार के होते हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और एक होता है भाववाच्य। कर्ता के अनुसार क्रिया बदलती हो कर्तृवाच्य और कर्म के अनुसार क्रिया बदलती हो तो कर्मवाच्य, और वाक्य में भाव की प्रधानता होती हो वहाँ पर भाववाच्य होता है। तो एक एक एग्जाम्पल को देखते हैं। उससे रोज नहाया नहीं जाता, वृद्ध आराम से बैठ नहीं सकता, लोग खुलकर हंस रहे थे, रामचरितमानस तुलसी द्वारा लिखा गया। तो देखते हैं, रामचरितमानस ग्रंथ तुलसी द्वारा लिखा गया। तुलसी द्वारा क्या है? ये है कर्ता, ठीक है। तुलसी द्वारा क्या है? कर्ता, और लिखना क्या है? क्रिया। अब इसमें क्या लिखा गया है, क्या का जवाब हमें मिल रहा है कि तुलसी दास जी द्वारा क्या लिखा गया है? रामचरितमानस नामक जो है ग्रंथ लिखा गया है। तो क्या का जवाब मिल रहा है? ये तो क्या हो गया? कर्म हो गया। ये क्या हो गया? कर्ता हो गया। और मैंने बताया था कि कर्ता के साथ में से, द्वारा या के द्वारा का प्रयोग होगा। किसमें? ये पहचान है कर्मवाच्य की। अगर वाक्य सकर्मक क्रिया का है और से द्वारा के द्वारा का प्रयोग हो रहा है तो किसमें चला जाएगा? कर्मवाच्य में। किसमें चला जाएगा? कर्मवाच्य में। अगर वाक्य में से द्वारा के द्वारा का प्रयोग हो रहा है लेकिन वाक्य जो है वाक्य अकर्मक क्रिया वाला है, क्रिया उसमें अकर्मक है, तो ये किसमें चला जाता? भाववाच्य में, ठीक है। यदि यहाँ पे कर्म नहीं दिया होता, तुलसी द्वारा लिखा गया, अगर इतना सही वाक्य होता तो ये भाववाच्य का उदाहरण हो जाता। लेकिन क्या लिखा गया है, क्या का भी जवाब दिया गया, अर्थात कर्म भी हमें इस वाक्य में मिल रहा है, तो ये क्या बन गया? कर्मवाच्य। लोग खुलकर हंस रहे थे। अब सबसे अच्छी पहचान आपको से द्वारा के द्वारा नहीं मिलेंगे तो आप सीधे किस पे चले जाओगे? कर्तृवाच्य पे। किस पे चले जाओगे? कर्तृवाच्य पे।
ठीक है तो ये हो गया हमारा कर्तृवाच्य। अब नेक्स्ट है, वृद्ध आराम से बैठ नहीं सकता। अब इसमें से को मत देख लेना। अब यहाँ पे वृद्ध के साथ से का प्रयोग होता तब तो ये किसमें चला जाता या तो कर्मवाच्य में या भाववाच्य में। लेकिन देखो यहाँ पे वृद्ध के साथ से का प्रयोग नहीं हुआ है। वृद्ध कैसे नहीं बैठ सकता, उसकी रीति के बारे में बता रहा है। तो यहाँ पे वृद्ध के साथ से द्वारा का प्रयोग नहीं हो रहा है, ये भी किसमें चला जाएगा? कर्तृवाच्य में। और नेक्स्ट है, उससे ही रोज नहाया नहीं जाता। अब नहाना क्या है? क्रिया है। ठीक है, नहाना क्या है? क्रिया है। क्या नहीं किया जाता? क्या का क्या नहाया नहीं जाता? नहाया को कैसे प्रश्न करेंगे? कोई आंसर मिल रहा है क्या? नहीं मिल रहा है। अर्थात ये वाक्य है, इसमें जो क्रिया है, अकर्मक क्रिया है, और उसके साथ में, उस कर्ता के साथ में से का प्रयोग हो रहा है तो इसमें भाववाच्य हो जाएगा। ऑप्शन ए भाववाच्य का एग्जाम्पल है। अगला प्रश्न है, जब क्रिया में कर्ता व कर्म की प्रधानता न होकर भाव की प्रधानता होती है, तब वहाँ कौन सा वाच्य होता है? भाव की प्रधानता, मैंने बताया था तीन प्रकार, वाच्य के तीन प्रकार हैं। कर्ता की प्रधानता जहाँ होती है कर्तृवाच्य, कर्म की प्रधानता होती है कर्मवाच्य, और भाव की प्रधानता होती है वह है भाववाच्य। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है, मुझसे हंसा नहीं जाता वाक्य में वाच्य है। मुझसे हंसा नहीं जाता, से का प्रयोग हो रहा है और हंसना जो है क्रिया वो अकर्मक है, कोई भी कर्म नहीं लगा हुआ, ये करता है और ये कर्म है। ठीक है, तो किसमें चला जाएगा ये? भाववाच्य में। ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है, मैं खाता हूँ वाक्य का भाववाचक रूप क्या होगा? अब सबसे पहले हम ये देखते हैं कि मैं खाता हूँ वाक्य किस प्रकार का है। मैं खाता हूँ, ये किस प्रकार का वाक्य है? ये है कर्तृवाच्य। किस प्रकार का वाक्य है? कर्तृवाच्य। अब इस कर्तृवाच्य को किसमें बदल बदलना है? भाववाच्य में। मुझसे खाया जाता था। अब इसमें तो क्या है? प्रेजेंट काल की क्रिया है, और ये किसमें चला गया? ये पास्ट में चला गया, अर्थात तो भूतकाल की क्रिया हो गई, तो ये तो हमारा रॉन्ग हो जाएगा। मेरे से खाया जाता है, इसमें सर्वनाम संबंधी अशुद्धि है, ये वाक्य गलत हो जाता है। मुझसे खाया जाता है इस प्रकार का होता तो ये भाववाच्य ही बन जाता। मुझसे खाया नहीं जाता है वाक्य में नहीं का निषेधात्मक वाक्य नहीं है, ये सकारात्मक वाक्य है, तो नहीं का प्रयोग होने के कारण ये भी नहीं आएगा। और मुझसे खाया जाता है, मुझसे खाया जाता है, ये किसमें चला जाएगा? भाववाच्य का रूप होगा, मुझसे खाया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, मुझसे चला नहीं जाता वाक्य में कौन सा वाच्य है? मुझसे चला नहीं जाता। अब चलना क्या है? क्रिया है और मुझ क्या है? कर्ता है और कर्ता के साथ में से का प्रयोग हो रहा है तो किसमें चला जाएगा? सभी को पता लग ही गया होगा ये भाववाच्य है। किस प्रकार का वाक्य है? भाववाच्य का। ठीक है, अगर इसी वाक्य को कर्तृवाच्य में बनाना हो तो कैसे बदलोगे? कैसे बदलोगे इसको? और कर्मवाच्य में बदलना हो तो कैसे बदलोगे? कर्मवाच्य तो बना ही, बनेगा ही नहीं, क्योंकि चलना जो क्रिया है वह अकर्मक क्रिया है। और कर्तृवाच्य में बदलोगे तो कैसे? मैं मैं चल नहीं सकता, क्या बन जाएगा इसका? मैं चल नहीं सकता, ये इसका कर्तृवाच्य हो गया। और कर्मवाच्य इससे बनेगा ही नहीं, क्योंकि चलना जो क्रिया है वह अकर्मक क्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य क्रमवाच्य का नहीं है? इनमें से देखना है कि तीन जो एग्जाम्पल दिए हैं, तीन ऑप्शन क्रमवाच्य के होंगे और एक कोई अन्य वाच्य का प्रकार होगा। राम के द्वारा खाना खाया गया, के द्वारा और खाना, ये जो खाना क्रिया है और इसमें खाना भोजन, ये भोजन क्या है? कर्म है, तो ये तो किसमें चला जाएगा? कर्मवाच्य में। हिरण द्वारा घास खाया जाता है, घास खाई जाती है, सॉरी यहाँ पे वाक्य थोड़ा सा गलत हो गया। हिरण द्वारा घास खाई जाती है, तो इसमें खाना क्रिया है और घास क्या है? कर्म, और द्वारा का प्रयोग होने से यह भी किसमें चला गया? कर्मवाच्य में। सिपाही द्वारा चोर पकड़ा गया, चोर को पकड़ा गया, ये क्या है? ये गौण कर्म है। जो सजीव कर्म होता है गौण कर्म होता है, और निर्जीव कर्म होता है वह मुख्य कर्म होता है। तो यहाँ पे द्वारा का प्रयोग हो गया और कर्म का भी प्रयोग हो रहा है, तो ये भी किसमें चला गया? कर्मवाच्य में। पक्षी आकाश में उड़ते हैं, उड़ना क्या है? क्रिया है। पक्षी क्या है? कर्ता है, और आकाश क्या है? स्थानवाचक। अब इसको क्रिया में भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, इसको एक बार समझ लो। इसमें कर्म नहीं है, स्थानवाचक और समय सूचक। समय सूचक शब्दों के साथ जो क्रिया होती है वह अकर्मक क्रिया होती है। कैसी क्रिया होती है? अकर्मक क्रिया, स्थानवाचक और समय सूचक शब्दों के साथ। भाई अब दिन के चार बजे हैं, पाँच बजे हैं, छः बजे हैं, तो बजना जो क्रिया है और छः क्या हो गया? छः समय सूचक हो गया, ठीक है। तो इस समय सूचक और स्थानवाचक के साथ आने वाली जो क्रिया होती है वह सदैव अकर्मक होती है, ठीक है। तो कहाँ का बोध करवा रहा है? अर्थात स्थान का बोध करवा रहा है, तो ये अकर्मक क्रिया है। और अगर पक्षी द्वारा होता यहाँ पे, इस वाक्य को बहुत अच्छे से समझना है, पक्षी द्वारा आकाश में उड़ा जाता है, इस प्रकार से भी आता, पक्षी द्वारा आकाश में उड़ा जाता है, तब भी ये किसमें रहता, तब भी ये क्रिया जो होती अकर्मक की होती है। और अकर्मक किसमें प्रयुक्त होती है? भाववाच्य में। किसमें प्रयुक्त होती है? भाववाच्य में। लेकिन यहाँ पे आपको देखना है कि पक्षी जो करता है इसके साथ में से द्वारा का प्रयोग नहीं है, तो ये कर्तृवाच्य है। ये कौन सा है? कर्तृवाच्य। अगर ये वाक्य इस प्रकार का होता है, पक्षी द्वारा आकाश में उड़ा जाता है, तब किसमें चला जाता? भाववाच्य में। इतना समझने की आपको जरूरत है, पक्षी द्वारा आकाश में उड़ा जाता है भाववाच्य में चला जाता है, और पक्षी आकाश में उड़ते हैं कर्तृवाच्य का है। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य कर्तृवाच्य का है? अब इसमें देखना है कि कर्ता की प्रधानता किस वाक्य में है। रवि रवि से पत्र लिखा जाता है, से का प्रयोग आ, आ रहा है और लिखना क्रिया के साथ में पत्र कर्म है, तो ये तो हो गया हमारा कर्मवाच्य। राम ने रावण को मारा, ने का प्रयोग हो रहा है, ने का प्रयोग किसमें होता है? ने का प्रयोग किसमें होता है? केवल कर्तृवाच्य में ने का प्रयोग होता है। और रावण को मारा, मैंने कहा था कि जब ने परसर का प्रयोग होता है तो वाक्य जो है भूतकाल में चला जाता है, आसन भूतकाल में। ठीक है, राम ने रावण को मारा और कर्म के साथ में को परसर का प्रयोग होता है, मैंने समझा रखा है आपको। तो कर्तृवाच्य किसमें आ जाएगा? राम ने रावण को मारा, ऑप्शन बी में। नेक्स्ट ऑप्शन भी देखते हैं, राम के द्वारा रावण मारा गया, राम के द्वारा राम रावण मारा गया, ये किसमें चला जाएगा? ये कर्म वाच्य में चला जाएगा। और सचिन द्वारा क्रिकेट खेला जाता है, खेलना और एक क्रिकेट कर्म, ये भी क्या है? ये भी क्या है? कर्म वाच्य है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस वाक्य में क्रिया कर्म के अनुसार परिवर्तित होती है उस वाक्य को कहते हैं। जिस वाक्य में क्रिया कर्म के अनुसार परिवर्तित होती है उस वाक्य को क्या कहते हैं? कर्मवाच्य, कर्तृवाच्य, भाववाच्य या कोई नहीं। कर्म के अनुसार अर्थात कर्म की जहाँ प्रधानता होती है वहाँ पर कर्मवाच्य होता है। किस प्रकार का वाक्य होता है? कर्मवाच्य, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें भाववाच्य से संबंधित वाक्य बताना है। भाववाच्य, विवेक ने खीर बनाई, विवेक ने, ने परसर का प्रयोग हो रहा है, किसमें चला गया? कर्तृवाच्य में। ये क्लास इन क्वेश्चनों को करने के बाद आपका वाच्य का एक भी प्रश्न गलत नहीं होगा, ये वादा है मेरा आपसे। लड़के द्वारा पुस्तक पढ़ी गई, द्वारा और पुस्तक कर्म आना और द्वारा का प्रयोग होना किसमें चला जाएगा? कर्मवाच्य में।
अब तो मरीज़ से चला जाता है। अब तो मरीज़ से, मरीज़ क्या है? कर्ता और से का प्रयोग हो रहा है और चलना क्रिया है। चलना क्रिया किसकी है? अकर्मक क्रिया है। अकर्मक तो ये क्या हो गया? भाववाच्य हो गया। अब तो मरीज़ से चला जाता है। किस प्रकार का वाक्य है? भाववाच्य है। माँ ने बच्चे को खिलाया, माँ ने बच्चे को खिलाया, क्या है? कर्तृवाच्य है। कौन सा है? कर्तृवाच्य। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से भाववाच्य कौन सा है? क्योंकि भाववाच्य में ही ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। हिरण दौड़ता है, कर्तृवाच्य हो गया। सचिन क्रिकेट खेलता है, कर्तृवाच्य हो गया। मोहन से बैठा नहीं जाता, बैठना जो क्रिया है अकर्मक क्रिया है और मोहन के साथ से का प्रयोग हो रहा है, तो ये हो गया आपका भाववाच्य। और पत्थर लिखा जाता है, लिखना क्या है? क्रिया। क्या लिखा जाता है? पत्थर लिखा जाता है। अब ये इसमें कर्ता छुपा हुआ है, कर्ता तो कुछ ना कुछ लगेगा, कोई ना कोई पत्थर लिखेगा तो कर्ता लगा के देखते हैं, या राम से पत्थर लिखा जाता है, या मोहन से पत्थर लिखा जाता है, या उससे पत्थर लिखा जाता है। ठीक है, तो से का प्रयोग हो रहा है ना कर्ता के साथ में, और कर्म भी आ रहा है, तो किसमें चला जाएगा ये? ये वाक्य हो गया आपका कर्म में वाच्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है, किस वाक्य में कर्म वाच्य नहीं है? कर्म वाच्य नहीं है, देखना है आपको। उससे खाया नहीं जाता है, उससे खाया नहीं जाता, से का प्रयोग, सॉरी, उससे खाना नहीं खाया जाता, से का प्रयोग है और खाना कर्म आ रहा है और खाया, खाया ये जो खाना क्रिया है और ये खाना भोजन है, उसे भोजन नहीं किया जाता या उसे खाना नहीं खाया जाता, ये तो कर्मवाच्य है। ठीक है, यह पुस्तक रमा के द्वारा लिखी गई है। पुस्तक क्या है? कर्म, और रमा के द्वारा क्या है? रमा करता है, ठीक है, और के द्वारा एक करण कारक बन रहा है, कार्य करने का जो साधन होता है। ठीक है, तो रमा के द्वारा पुस्तकें लिखी गई, इस तरह का वाक्य होता है, तो ये भी क्या हो गया आपका कर्म वाच्य हो गया। बालक खिलखिलाकर हंस रहा था, बालक खिलखिलाकर हंस रहा था, ये किसमें चला गया? इसमें से के द्वारा किसी का प्रयोग नहीं है, तो सीधा ही कर्तृवाच्य में चला जाएगा। और इसमें पूछा है कर्मवाच्य का नहीं है, तो ये ऑप्शन आपका कर्मवाच्य का नहीं है। दोषी व्यक्ति द्वारा क्षमा, क्षमा याचना की गई, करना, याचना करना, क्या क्या की गई दोषी व्यक्ति के द्वारा? क्षमा याचना की गई। ठीक है, तो ये भी किसमें चला जाएगा? कर्मवाच्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य भाववाच्य का नहीं है? शिक्षक से बोला नहीं जा रहा। शिक्षक से बोला नहीं जा रहा, बोलना क्रिया है और शिक्षक कर्म है, अकर्मक है और इसमें अकर्मक पुल्लिंग एक वचन की क्रिया होती है सदैव और से के द्वारा का प्रयोग होता है, तो इसमें तो भाववाच्य है। रतन द्वारा नहाया गया, नहाना क्रिया के साथ में कोई कर्म नहीं है और द्वारा का प्रयोग हो रहा है, ये भी किसमें चला गया? भाववाच्य में। मुझसे उबड़ खाबड़ स्थान पर नहीं बैठा जाता, मुझसे उबड़ खाबड़ स्थान पर नहीं बैठा जाता, ये भी किसमें चला जाएगा आपका? जो बैठने में असमर्थता का भाव दर्शाया जा रहा है, ये भी किसमें चला गया? भाववाच्य में। मुझसे, मुझ कर्ता के साथ में से का प्रयोग हो गया और मैंने बता ही दिया था कि स्थानवाचक शब्दों के साथ में जो क्रिया होती है वह सदैव अकर्मक क्रिया होती है, इसमें भी क्या हो गया? भाववाच्य। दोस्त से मैंने पुस्तक ले ली है, मैंने क्या है? मैंने क्या है? कर्ता। और मैंने पुस्तक दोस्त से ले ली है या दोस्त से मैंने पुस्तक ले ली है, किसी भी तरह का वाक्य बन सकता है। इसमें कर्म है और इस ये वाक्य हो जाएगा आपका कर्मवाच्य, ये है ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पतंग आकाश में उड़ रही है, वाक्य में कौन सा वाच्य है? अभी अभी ये इस टाइप का क्वेश्चन आ चुका है और ये ही शायद एग्जाम्पल रिपीट हो गया। पतंग आकाश में उड़ रही है, किसमें चला जाएगा? कर्तृवाच्य में, ठीक है, किसमें? कर्तृवाच्य में, क्योंकि ना तो से का प्रयोग हो रहा है ना द्वारा का प्रयोग हो रहा है और जो क्रिया है वह कर्ता के अनुसार बदल रही है, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वाक्य में कर्म वाच्य है? कर्म वाच्य देखना आपको। सुचिता दौड़ जीत चुकी है, मुझसे पानी भरवाया जा रहा है, मरीज से चला नहीं जाता, बालक से हंसा नहीं जाता। बालक से हंसा नहीं जाता भाववाच्य, मरीज से चला नहीं जाता भाववाच्य, मुझसे पानी भरवाया जा रहा है, क्या भरवाना क्या है? क्रिया, और मुझसे क्या नहीं, क्या भरवाया जा रहा है? पानी, क्या का जवाब भी मिल रहा है हमें, तो इसमें कर्म है, ये कर्मवाच्य है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस वाक्य में कर्ता की प्रधानता होती है, लिंग वचन पुरुष कर्ता के अनुसार बदलते हैं या होते हैं, ऐसे वाक्य कहलाते हैं। तो कर्ता की जहाँ प्रधानता होती है ऐसे वाक्य कर्तृवाच्य कहलाएँगे, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाच्य के कितने भेद होते हैं? दो, तीन, चार, पाँच। तो सभी को पता है वाच्य के तीन भेद होते हैं और तीनों का नाम भी आपको बहुत अच्छे से याद हो गया होगा, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य।
ठीक है, ये वाच्य के तीन प्रकार होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कविता से पानी गिर गया वाक्य में कौन सा वाच्य है? कविता से से का प्रयोग आ गया और गिरना क्रिया है, क्या गिर गया? पानी। तो इसमें कर्म भी आ रहा है, कर्म वाच्य हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य कर्म वाच्य का है? कर्म वाच्य को चिट्ठी भेज दी गई, क्या भेज दी गई? चिट्ठी भेज दी गई। वाक्य तो सकर्मक है, लेकिन यहाँ पे से द्वारा का प्रयोग आपको नहीं दिख रहा है। आगे देखते हैं, बिल्ली के हाथों चूहा मारा गया, बिल्ली के हाथों चूहा मारा गया। ये थोड़ा क्वेश्चन डिफिकल्ट सा लगेगा आपको, समझने की ज़रूरत है। ये प्रश्न एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। लड़के द्वारा पढ़ा गया और तुम लिख नहीं सकते, तुम लिख नहीं सकते, से के द्वारा का प्रयोग नहीं है, ये तो किसमें चला गया? कर्तृवाच्य में। कई बार बता दिया है से के द्वारा का प्रयोग नहीं हो तो बिना सोचे समझे कर्तृवाच्य में लगा देना। लड़के द्वारा पढ़ा गया, क्या पढ़ा गया? कुछ भी नहीं दे रखा है, पत्थर पुस्तक जो भी है कुछ भी नहीं बता रखा है, तो ये किसमें चला गया? भाववाच्य में। ठीक है, बिल्ली के हाथों चूहा मारा गया, अर्थात बिल्ली ने चूहे को मार दिया। बिल्ली से चूहा मारा गया, बिल्ली द्वारा चूहा मारा। यहाँ पे जो हाथ है, हाथ किसका कार्य कर रहा है? साधन का, साधन का कार्य कर, कर रहा है, तो यहाँ पे से द्वारा का प्रयोग होता है। बिल्ली द्वारा चूहा मारा गया, इसमें क्या है? कर्म है। ठीक है, क्या है इसमें? क्या मारा गया? चूहा मारा गया, कर्म है, और इसमें से द्वारा का प्रयोग हो रहा है। किससे मारा गया? बिल्ली से, बिल्ली के द्वारा चूहा मारा गया, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य कर्तृवाच्य का है? अब आपको देखना है किस वाक्य में कर्ता की प्रधानता है। मैंने पुस्तक पढ़ी, मैंने, मैंने, ने का प्रयोग हो रहा है और पुस्तक पढ़ी, ये पुस्तक के अनुसार क्रिया बदल रही है क्रम के अनुसार, तो ने का जो प्रयोग होता है और जो वाक्य चला भूतकाल में चला जाता है उसमें ने परसर का प्रयोग होने के कारण मैंने समझा रखा है, तो जो क्रिया होती है वह क्रम के अनुसार बदल जाती है, लेकिन परसर का प्रयोग का ध्यान रखना आपको, ने परसर का प्रयोग केवल कर्तृवाच्य में होता है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। पुस्तक पढ़ी जाती है, अब पुस्तक किसी के द्वारा तो पढ़ी जाती ही होगी, तो ये किसमें चला जाएगा? भाई मोहन के द्वारा, मोहन से पुस्तक पढ़ी जाती है। अगर वाक्य इस प्रकार का होता है कि मोहन पुस्तक, पुस्तक पढ़ता है, केवल इतना वाक्य होता है पुस्तक पढ़ता है, तो इसमें वैसे भी कर्म की प्रधानता है, पुस्तक पढ़ता है, वाक्य भी अधूरा रह जाता है और पुस्तक पढ़ी जाती है, वाक्य पूर्ण अर्थ देता है, पुस्तक पढ़ी जाती है। लेकिन इसमें जो करता है वह छुपा हुआ होता है तो इसमें मोहन के द्वारा पुस्तक पढ़ी जाती है, राम से पुस्तक पढ़ी जाती है, उससे पुस्तक पढ़ी जाती है। कर्ता का प्रयोग कर सकते हैं तो ये किसमें जाएगा? कर्मवाच्य में, ठीक है? किसमें चला गया? कर्मवाच्य में। गाय से दूध दुहा जाता है, कर्मवाच्य। ममता के द्वारा पुस्तक पढ़ी गई, कर्मवाच्य तो ऑप्शन ए कर्तृवाच्य का है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहन से दौड़ा नहीं जाता, वाक्य में कौन सा वाच्य है? मोहन से दौड़ा नहीं जाता, मोहन से से का प्रयोग है और दौड़ना अकर्मक क्रिया है, सीधा ही भाववाच्य में चला जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, छात्र बगीचे में पौधे लगा रहे हैं, वाक्य को कर्मवाच्य में बदल, बदलिए। अब ये जो है वाच्य परिवर्तन वाले प्रश्न है, किस प्रकार के प्रश्न है? वाच्य परिवर्तन वाले, ठीक है। आपको सबसे पहले जो एग्जाम में, सॉरी, क्वेश्चन में दिया गया है उसमें वाक्य का प्रकार छांटना है, किस प्रकार का वाक्य है, कर्तृवाच्य है, कर्मवाच्य है या भाववाच्य। तो छात्र बगीचे में पौधे लगा रहे हैं, छात्र के साथ में के द्वारा से का प्रयोग नहीं हो रहा है, बार बार बता रही हूँ, सीधा ही किसमें चला जाएगा, कर्तृवाच्य में। अर्थात इस कर्तृवाच्य को किसमें बदलना है, कर्मवाच्य में बदलना है। तो क्या कर देंगे हम, से के द्वारा का प्रयोग कर देंगे। छात्र द्वारा बगीचे में पौधे लगाए गए। अब क्रिया भी देखनी है आपको, लगा रहे हैं, वर्तमान काल की क्रिया है, कौन सी है, वर्तमान काल की क्रिया है, तो लगाए गए तो भूतकाल में चली गई क्रिया, तो ये ऑप्शन हमारा कट जाएगा। छात्र द्वारा बगीचे में पौधे लगाए जा रहे हैं, एकदम राइट, ये है क्रमवाच्य में, छात्र द्वारा बगीचे में पौधे लगाए जा रहे हैं। यहाँ पे से के द्वारा का प्रयोग कर देंगे, बाकी जो का त्यों लिख देंगे, ठीक है। बगीचे में छात्र से पौधे लगाए गए, बगीचे में छात्र से पौधे लगाए गए, आप देख लो ये भी ऑप्शन हमारा कट जाता है, क्रिया चेंज हो रही है, क्रिया भूतकाल में जा रही, छात्र ने बगीचे में पौधे लगाए। अब ये वाच्य तो क्या है, कर्तृवाच्य है, ठीक है, कर्तृवाच्य है, लेकिन इसमें जो क्रिया है और इसमें जो क्रिया है उसी का परिवर्तन है। अगर इस प्रकार का वाक्य होता है यहाँ पे छात्र ने बगीचे में पौधे लगाए, तो क्या हो जाता है इसमें, छात्र द्वारा बगीचे में पौधे लगाए गए। इस वाक्य को परिवर्तन करवाते तो डी का क्या बन जाता, ए बन जाता, लेकिन लगा लगा रहे हैं, इसमें ऑप्शन बी आ जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पक्षी द्वारा दाने चुगे जा रहे हैं को कर्तृवाच्य में बदलना है। पक्षी द्वारा क्या चुगे जा रहे हैं? दाने चुगे जा रहे हैं। किस प्रकार का वाच्य है? कर्म वाच्य है। ठीक है, वाक्य में कौन सा वाच्य है? कर्म वाच्य में। इस कर्म वाच्य को कर्तृवाच्य में बदलना है तो द्वारा को हटा देंगे। ठीक है, किसको हटा देंगे? द्वारा को हटा देंगे, बाकी जो का त्यों लिख देंगे। तो पक्षी से दाने चुगे जा रहे हैं तो सेम कर्मवाच्य में चला जाएगा। पक्षी दाने चुग रहे हैं, द्वारा को हटा दिया तो किसमें चला गया? कर्तृवाच्य में। पक्षी से दाने चुगे नहीं जाते हैं, निषेधात्मक है, यहाँ पे कोई नेगेटिव सेंटेंस नहीं है, इसलिए ये भी कट जाता है। वैसे ये कर्मवाच्य का ही एग्जाम्पल है। और पक्षी से दाने चुगे जाते हैं, पक्षी से दाने चुगे जाते हैं, ये भी किसमें चला जाएगा? ये भी कर सॉरी कर्मवाच्य में ही चला जाएगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। और ये है नेक्स्ट क्वेश्चन, दादी रामायण का पाठ करती है, वाक्य में कौन सा वाच्य है? दादी रामायण का पाठ करती है, से के द्वारा का प्रयोग नहीं है। उसके बाद हम क्रिया को देखते हैं, दादी क्या है? स्त्रीलिंग है, तो क्रिया भी क्या है? करती है। किस प्रकार की क्रिया है? स्त्रीलिंग है। और किस कर्ता की प्रधानता है? तो ये वाक्य हो जाएगा कर्तृवाच्य, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमा द्वारा बुढ़िया को सड़क पार कराई गई, वाक्य को कर्तृवाच्य में बदलना है। द्वारा को हटा देना है और आगे का वाक्य हमें ज्यों का त्यों लिख देना है। तो द्वारा यहाँ पे द्वारा आ रहा है, यहाँ पे द्वारा आ रहा है, एक इस वाक्य में द्वारा नहीं है और एक इसमें द्वारा नहीं, इन दो को तो हम काट ही देते हैं। सीमा बुढ़िया को सड़क पार कराती है, यहाँ पे कराई गई और ये कराती है, ये ध्यान रखना है, तो ये भी कट जाएगा। अब कराई गई यहाँ पे आ रहा है और सीमा ने परसर का प्रयोग हो रहा है, बुढ़िया कर्ता के साथ में ये जो गौण क्रम है, सजीव क्रम, इसके साथ में को परसर का प्रयोग है। और कराई किस प्रकार का वाक्य है? भूतकाल। ने प्रसिद्ध ने प्रसर्ग के प्रयोग के कारण वाक्य किसमें बदल जाता है? भूतकाल में। तो ऑप्शन डी कर्तृवाच्य का है। और ये है आज की क्लास का हमारा अंतिम प्रश्न, प्रेमचंद द्वारा गोदान लिखा गया, वाक्य को कर्तृवाच्य में बदलिए। प्रेमचंद द्वारा गोदान लिखा जाता है, द्वारा आ गया तो ये तो कट ही जाता है, ये तो सेम हो गया, ये तो सेम कर्मवाच्य हो गया। प्रश्न में भी कर्मवाच्य दिया गया है और ये भी कर्मवाच्य का ही है। प्रेमचंद ने गोदान लिखा, बिल्कुल ने परसर का प्रयोग हो गया और इसमें जो है लिखना क्रिया के साथ में कर्म भी आ रहा है, लेकिन ने परसर का प्रयोग होने के कारण ये किसमें चला गया? कर्तृवाच्य में। प्रेमचंद द्वारा गोदान की रचना की गई, यहाँ पे लिखा गया, यहाँ पे रचना की गई, वाक्य बदल गया थोड़ा, लेकिन ये किसमें चला जाएगा? कर्मवाच्य में। गोदान प्रेमचंद द्वारा लिखित उपन्यास है, ये भी किसमें चला गया? कर्मवाच्य में। भी प्रेमचंद द्वारा करता है गोदान कर्म है और लिखना क्रिया है, ठीक है। तो ये भी किसमें चला गया? कर्मवाच्य में। कर्तृवाच्य कौन सा है? प्रेमचंद ने गोदान लिखा। तो ये होती है आज की क्लास हमारी समाप्त, और उम्मीद करती हूँ कि वाच्य का टॉपिक अब कहीं और पढ़ने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। और क्लास अच्छी लगी हो तो क्लास को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। धन्यवाद।